Yes, very welcome to all of you, Vijay Sarda this side. आज हम लोग बात करने वाले हैं june 21 December 21 CMA inter direct taxes के बारे में। जी हाँ, एक ऐसा सब्जेक्ट जिसको आप बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे, बहुत ज़्यादा लाइक करेंगे और बहुत ज़्यादा ईजी भी करके दूंगा आप सभी लोगों के लिए। सीएमए वालों के लिए हम लोग ऑलरेडी दो साल से लेक्चर निकाल रहे हैं और इस बार june 21 दिसंबर 21 के भी लेक्चर आ चुके हैं। कई बच्चे ऐसे हैं जो पहली बार ही june 21 में आ रहे हैं या दिसंबर 21 में आ रहे हैं। कई बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने दिसंबर को ऑप्ट आउट करके अपना you know अपना जो एग्जामिनेशन है june 21 को शिफ्ट कर दिया है। अब इसमें क्या-क्या चेंजेस आएंगे, क्या आप पुरानी बुक पढ़ सकते हैं, सिलेबस के अंदर में क्या-क्या कवर होगा, वीडियो किस तरीके से मिलेंगे, so on and so forth के बारे में आज ये वीडियो है। तो जितने भी अपने CMA inter वाले दोस्त होंगे उन सभी को ये वीडियो फॉरवर्ड कर देना। सबसे पहली बात करते हैं कि सर जनरली क्या सीएमए का पूरा का पूरा सिलेबस कवर करेंगे आप? हाँ जी हाँ, हम पूरा का पूरा कवर करेंगे। अगर हम सबसे पहली बात करें सिलेबस की, तो मैं आपको बता दूं कि कवरेज किस तरीके से होगा। कवरेज किस तरीके से होगा सर? कवरेज इस तरीके से होगा कि अगर आप देखें ca inter और cma inter के अंदर में डिफरेंस क्या है। ca inter और cma inter के अंदर में बारह टॉपिक है जो पूरे के पूरे कॉमन है, जैसे basics, residential status, agriculture, पांच head, clubbing set off and till deduction, TDS, return of income तक के सारे टॉपिक कॉमन है। लेकिन cma inter के अंदर में कुछ स्पेशल टॉपिक्स है जो ca final के कवर है, और इसी के लिए मैं जब ये वीडियो आपको प्रोवाइड करूंगा तो सीएमए वालों के लिए स्पेसिफिकली जितने पॉइंट उनको एडिशनल कवर किए गए हैं वो दूंगा। मतलब आपको जितने कॉमन टॉपिक्स है, जितने कॉमन टॉपिक्स है ये तो मिलेंगे ही, साथ साथ में आपको एडिशनल टॉपिक्स भी दिए जाएंगे जो स्पेसिफिकली कहां कवर्ड है साहब, जो स्पेसिफिकली कवर्ड है cma inter के अंदर में, वो टॉपिक भी देंगे। प्लस इसके साथ साथ इसके नोट्स भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। मतलब जो कॉमन टॉपिक है, अब कॉमन टॉपिक सीए, सीएस और सीएमए के अंदर में बिल्कुल सेम रहेंगे, सेक्शन रिमेन सेम, वो प्लस एडिशनल टॉपिक जो स्पेसिफिकली एक्सक्लूसिवली सीएमए वालों के लिए है एंड june 21 नवंबर 21 के अंदर कवर हो रहा है, वो हम लोग कवर करके आपको देंगे, राइट। तो ये हमारे तरफ से एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बनेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है कि सर क्या बदल रहा है। अब मैं दो पॉइंट के ऊपर बात करता हूं। When we are focusing on June 21 oblique December 21, right, यहां पे दो तरह के स्टूडेंट्स को हम लोग कैटर करते हैं। एक न्यू स्टूडेंट जो पहली बार इसके अंदर में क्या दे रहा है, अटेम्प्ट दे रहा है, और दूसरा, राइट, दूसरा वो बच्चा जो फॉल आउट हो रहा है कहां से, नवंबर ऑब्लिक दिसंबर 20 से, बराबर है। ये दो तरह के बच्चे हैं। अब जो नवंबर 20 या दिसंबर 20 से बच्चा आ रहा है, इन लोगों ने पढ़ा हुआ है फाइनेंस एक्ट 2019, क्या बदलेगा? फाइनेंस एक्ट 2020 एप्लीकेबल हो जाएगा, अब फाइनेंस एक्ट 2019 एप्लीकेबल नहीं होगा। मतलब जो बच्चा नवंबर दिसंबर 20 के बाद june 21 या दिसंबर 21 देने जा रहा है, इनका फाइनेंस एक्ट चेंज होने जा रहा है। फाइनेंस एक्ट चेंज होने का मतलब क्या होता है? फाइनेंस एक्ट चेंज होने का मतलब यह है कि अब आपको मैक्सिमम पूरे amendment पढ़ने पड़ेंगे जो फाइनेंस एक्ट 2020 ने दिए हैं और आपके सिलेबस के अंदर में अट्रैक्टेड है। और जो बच्चे न्यू हैं इनको तो डायरेक्टली फाइनेंस एक्ट 2020 पढ़ना है, तो इनके लिए इतना बड़ा इशू नहीं है। जो बच्चा june 21 या दिसंबर 21 के अंदर में आ रहा है, इन्हें क्या-क्या पढ़ना है? मतलब मैं फाइनेंस एक्ट के एप्लीकेबिलिटी की बात कर लेता हूं कि फाइनेंस एक्ट का एप्लीकेबिलिटी किस तरीके से बनने वाला है। आइए मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले हुआ यह कि एक फरवरी, फर्स्ट फरवरी को आपके लिए आया फाइनेंस एक्ट 2020। जी हाँ, फर्स्ट फरवरी 2020 को आपके लिए आया फाइनेंस एक्ट 2020। इसके बाद क्या हुआ, कोविड सिचुएशन आई और कोविड सिचुएशन के अंदर में अदर रिलैक्सेशन ऑर्डिनेंस 2020 आया। मतलब आपको इसी के साथ साथ ऑर्डिनेंस 2020 आया और ये भी आपके सिलेबस में स्ट्राइक करता है। ca inter में भी स्ट्राइक करता है, cs executive में भी स्ट्राइक करता है और आपके सिलेबस में भी ये स्ट्राइक करता है। इसके बाद कुछ नोटिफिकेशंस आए june 2020 के अंदर में, सितंबर 2020 के अंदर में, जिनकी कुछ की एप्लीकेबिलिटी 1 नवंबर से आई और ये नोटिफिकेशन भी आप लोगों को एप्लीकेबल है। तो कोविड सिचुएशन सबसे ज्यादा चेंजेस लाया है अगर किसी सब्जेक्ट के अंदर में, तो वो है direct taxes के सब्जेक्ट के अंदर में। ऑब्वियस ही बात थी, कोविड सिचुएशन में जब लॉकडाउन हुआ, लोगों के इनकम पे इफेक्ट हुआ और tax के रिलेटेड amendment आने ही थे और वो इस तरीके से आ गए। तो सर जितने भी बच्चे हैं सीएमए वाले, मेरे प्यारे सीएमए वाले जितने भी बच्चे हैं जो क्या दे रहे होंगे, नवंबर 20 या दिसंबर 20 दे रहे होंगे और अब उनका किसी भी रीजन की वजह से june 21 आ रहा है, मैं उन सभी से बहुत अच्छे से कम्युनिकेट करना चाहता हूं कि मालिक आपकी पुरानी बुक काम की नहीं होगी। सर पुरानी बुक प्लस amendment करके कर लें, क्या काम हो जाएगा? देखिए होने को कुछ भी हो सकता है, लेकिन उस केस में आप खुद कॉन्फिडेंट नहीं रहेंगे उस पार्ट को लेकर के। आप खुद उस पार्ट को लेकर के अगर कॉन्फिडेंट नहीं रहेंगे तो कोई मतलब नहीं आता है। ऐसा नहीं है कि ये इम्पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है, लेकिन कई चीजें चेंज हो चुकी है। फॉर एग्जाम्पल, एक छोटे-छोटे एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं तो पहले डिविडेंड टैक्सेबल नहीं था, टैक्सेबल था भी तो 10 लाख के ऊपर टैक्सेबल था, और अब डिविडेंड जीरो से टैक्सेबल हो चुका है, जिसका इंपैक्ट ये आता है कि इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज या टोटल इनकम के जो आपके प्रॉब्लम है ये चेंज हो जाते हैं। वेरास टीडीएस के रेट, पुराने टीडीएस के रेट कुछ अलग थे, करंट ईयर में टीडीएस के old rates as well as new rate याद रखने हैं, क्योंकि टीडीएस के रेट 14/5/2020 से बदल गए हैं और ऐसे कई चेंजेस हैं।
जो आपको अब june 21 दिसंबर 21 के अंदर में कंसिडर करना है। और इसी के लिए मैं आपसे कहूंगा कि अगर आप ओल्ड स्टूडेंट भी हैं और न्यू इसके अंदर में आ रहे हैं तो प्लीज आप नए बुक ले लीजिए या नए लेक्चर को ऑप्ट आउट कीजिए। सर मुझे एक बात बताइए, क्या आपका सिर्फ और सिर्फ Regular बैच आता है या Fast track batch भी आता है? सीएमए वालों के लिए भी हमारा regular as well as fast track batch आता है। ध्यान से सुनिएगा। अब Regular बैच और Fast track batch में फर्क क्या है? यहां पे अराउंड 55 टू 60 लेक्चर्स होते हैं, यहां पे अराउंड 30 टू 35 लेक्चर्स होते हैं, बराबर है। Regular लेक्चर ऑलरेडी लिस्ट हो चुके हैं और Fast track अब हम रिकॉर्ड करना चालू कर रहे हैं, जो कंपलसरीली june 21 दिसंबर 21 के अंदर में एप्लीकेबल होगा। यहां हम लोग मोर देन 350 प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं क्लास के अंदर में, राइट। यहां हम लोग अराउंड 120 प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, तो यहां हमारा एक टाइम बच जाता है, लेकिन कंटेंट में कहीं कॉम्प्रोमाइज नहीं होता। सेक्शन जितना है वो पूरा का पूरा कवर होता है, बट हाँ नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स में आपका टाइम बच जाता है, हिस्ट्री वाले पार्ट में बच जाता है। यानी क्या होता है, जब हम Fast track की बात करते हैं तो ये एग्जाम ओरिएंटेड होता है। तो जिन बच्चों का पहला अटेम्प्ट ही june 21 या दिसंबर 20 आ रहा होगा, दिसंबर 21 आ रहा होगा, मैं उन सभी बच्चों से कहूंगा कि बॉस आप कहां जाओ, Regular बैच के ऊपर जाओ। जो बच्चे ऑलरेडी एक बार क्लास ले चुके हैं, सेटिस्फाइड नहीं है या उनको रिफ्रेश पॉइंट पे पढ़ना है, स्पीड में पढ़ना है, मैं कहूंगा Fast track के अंदर में आ जाओ, Fast track के अंदर में भी आपका काम हो सकता है। सर आप मुझे ये बताइए कि अगर हम ये कोर्स लेते हैं तो कौन-कौन सी बुक्स आप हमें देंगे? मैं आपको बता दूं, स्पेसिफिकली एक बुक आएगी आपको, Regular बुक होगी, प्लस जो एडिशनल टॉपिक होंगे उसके नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, प्लस इसके अलावा आपको क्वेश्चनेयर मिलेगा। ध्यान से सुनना, प्लस इसके अलावा आपको क्वेश्चनेयर मिलेगा। क्वेश्चनेयर क्या होता है कि सर क्लास के अंदर में जो हम प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, इसके अलावा आपको ऐसा लगता है कि मुझे और प्रैक्टिस करनी है इस टॉपिक के अंदर में, मुझे और फोकस करना है इन टॉपिक्स के अंदर में, तो मैंने अराउंड एक क्वेश्चनेयर बनाया जिसमें problem question and answer solve है, आप वो भी ले सकते हैं। और इसके अलावा क्विक रिविजन के लिए हम लोग चार्ट्स प्रोवाइड कर रहे हैं। क्विक फटाफट रिवाइज करने के लिए एग्जाम से एक दिन पहले आप चार्ट्स देख सकते हैं और चार्ट के थ्रू क्या कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं। ध्यान से सुनिए, Fast track के अंदर में क्या बदलेगा? Fast track के अंदर में सिर्फ Fast track का बुक होगा, क्वेश्चनेयर एज इट इज आएगा, चार्ट्स एज इट इज आएंगे। यानी आप Regular ले या Fast track ले, एक बुक में फर्क आएगा, वो है Regular और Fast track की बुक, बचे हुए क्वेश्चनेयर और चार्ट्स एज इट इज आने वाले हैं, इनमें कहीं कोई चेंज नहीं होने वाला।
अच्छा सर, सर ये लेक्चर्स कब तक अवेलेबल हो जाएंगे? क्या ये पेन ड्राइव और गूगल ड्राइव पे अवेलेबल है? जी हाँ, पेन ड्राइव और गूगल ड्राइव अवेलेबल है। We smart academy dot com के ऊपर आपको जाना है और वहां आपको ये अवेलेबल हो जाएंगे। वहां पे CMA inter select कीजिए, वहां जाकर के आप अपना प्रोडक्ट लिस्ट करवा दीजिए, आपका काम खत्म हो गया। प्रोडक्ट को बाय कर लीजिए, रेगुलर लेक्चर आपके आने शुरू हो जाएंगे। एज ऑफ now मैं डेली यूट्यूब के ऊपर लाइव ले रहा हूं, तो आप वहां पे भी आकर के डेमो लेक्चर्स देख सकते हैं, क्योंकि वो कॉमन टॉपिक्स ही है जो सबसे पहले चालू होने वाले हैं, तो आप वहां पे डेमो देख सकते हैं। एंड इसके बाद क्या होगा साहब, आपको पेन ड्राइव आप ऑर्डर करेंगे, हम ट्वेंटी फिफ्थ से पेन ड्राइव का ऑप्शन ओपन कर रहे हैं, तो पेन ड्राइव हम लोग ओपन करेंगे and that's how you will get the lecture. Yes और नो? आज भी अगर आप चालू करते हैं तो मार्च तक के ऑलमोस्ट आपके सारे लेक्चर्स कंप्लीट हो जाएंगे, मार्च तक के आपको सारे लेक्चर्स कंप्लीट हो जाएंगे and you will be able to give your June successfully और दिसंबर 21 सक्सेसफुली। यस और नो प्रभु? अच्छा जी सर, तो सर अब आपके मन में एक पॉइंट आएगा, उस पॉइंट का मैं जवाब दे दूं कि सर मुझे बताइए कि क्या सिलेबस और इस सिलेबस के अंदर में कितनी चीजें you know common है, कौन-कौन से टॉपिक कॉमन है, इस बारे में भी बता दीजिए, तो मैं आपको उस बारे में बता दूं। देखिए अगर मैं सब्सटैंशियली बात करूं, अगर मैं सब्सटैंशियली बात करूं तो मेजरली कौन-कौन से टॉपिक कॉमन बनते हैं और कौन-कौन से एडिशनल टॉपिक है वो भी हम लोग देख सकते हैं। जैसे अगर हम लोग बात करें specifically, let us check, this is the new intermediate syllabus 2020, और यहां मैं आपको बता रहा हूं कि कौन-कौन से टॉपिक कॉमन टॉपिक बनने वाले हैं। जैसे कि अगर आप देखें, income tax आपको 10 मार्क्स के लिए प्रोवाइडेड है, प्लस 70 मार्क्स के लिए हेड का पार्ट कवर है, प्लस 20 मार्क्स के लिए tax and administrative procedure cover है। अब जरा समझिए, ये जो पार्ट ए है ना, income tax, basic, constitutional validity, residential status, exempt income, ये ca inter, CMA inter का बिल्कुल कॉमन है, यहां कहीं कोई चेंज नहीं है। दूसरा आता है ये 70 marks heads of income, set off deduction, TDS, बिल्कुल कॉमन है, सीए, सीएस, सीएमए के अंदर में 100% कॉमन है, यहां कहीं कोई चेंज नहीं है, राइट। अब यहां से पार्ट सी जो है ये आपके एडिशनल टॉपिक्स है, जैसे assessment of various person like HUF, AOP, firm, ये ca final में कवर है जो आपको cma inter के अंदर में कवर्ड है। इसके अलावा ये जो आईसीडीएस वाला पार्ट है ये आपको कवर है, ca inter वालों को कवर नहीं है। प्लस ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसीजर है असेसमेंट वाला 140A, 143, 144, ये आपको कवर है, सीएमए वालों को कवर है, ca inter वालों को कवर नहीं है। मोटे मोटे तौर पे बात करूं तो पार्ट सी वो वाला पार्ट है जो आप लोग को एप्लीकेबल है, जिसके आपको separate notes and separate lecture मिलने वाले हैं apart from CA inter lectures जो बिल्कुल कॉमन होंगे।
तो आप उस बारे में 100% बेफिक्र रहिए। ये 20 मार्क्स भी आपके बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त तरीके से कवर होंगे, इस बात की गारंटी मेरी। अच्छा जी सर, सर मुझे एक और बात जाननी है कि सर क्या कोई ऑफर है या अदर चीज़ें हैं जो हम लोग अभी ले सकते हैं, अभी बुक कर सकते हैं? जी हाँ, मैं आपको बता दूं एज ऑफ नाउ ऑफर चल रहा है। कौन सी वेबसाइट पे जाना है आपको, वेबसाइट का नाम भी बता देता हूँ आपको। आपको जाना है V smart academy dot com, V smart academy dot com पे जाना है। वहाँ पे सी एम ए में जाना है, cma inter के अंदर में जाना है और आपको ये लेक्चर्स मिल जाएंगे रेगुलर और Fast track. सर क्या हमारे को होम डिलीवरी मिल सकती है? सर दोनों चीज़ पॉसिबल है। आप एक बात कीजिए, आपको होम डिलीवरी ऑप्शंस भी अवेलेबल है तो आप बिल्कुल होम डिलीवरी ऑप्शंस के ऊपर जा सकते हो, या फिर, या फिर आपके शहर में अगर कोई वी स्मार्ट का सेंटर होगा तो प्लीज वी स्मार्ट के सेंटर पे जाइए, सेंटर वालों से रिक्वेस्ट कीजिए, सेंटर वाले ही आपको प्रोवाइड करेंगे। इससे एक फायदा हो सकता है कि आपके शिपिंग कॉस्ट बच जाए। तो अगर आप अपने शिपिंग कॉस्ट बचाना चाहते हैं तो आप प्लीज सेंटर पे जाइए और सेंटर पे जाकर के ये चीज डिमांड कीजिए, हो सकता है आपका शिपिंग कॉस्ट बच जाए। लेक्चर्स आपको पूरे अमेंडेड मिलेंगे, इस बात का कोई टेंशन आपको लेने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट हो तो मैं पर्सनली मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको दे रहा हूं, राइट, आप मुझसे व्हाट्सएप पे कनेक्ट हो सकते हैं eight nine five six six five one nine five four. जी हाँ, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप इसके ऊपर व्हाट्सएप करके कोई और अदर रिलेटेड क्वेरीज बिल्कुल पूछ सकते हैं। यस और नो? मालिक एक और बात मैं आप लोगों को बता दूं, प्लीज व्हाट्सएप कीजिएगा, कॉल मत कीजिएगा। माइट भी पॉसिबल है हम लोग कॉल का रिप्लाई ना कर पाएं, बट हाँ आपके व्हाट्सएप का रिप्लाई हम लोग जरूर कर देंगे। टेक्निकल असिस्टेंस के नंबर और डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर देख लीजिएगा, आपको और एडिशनल डिटेल्स या लिंक मिल जाएंगे। डन, सो टेक केयर। कुछ भी और डिटेल्स हो, किसी भी और तरह की इशू हो, वी आर देयर।